कांकेर पकांजुड आज सुबा अंतागर अलिया के राव घाट इलाके में स्तही तापक के अंतिन दिन बीएसर के जवानों ने अचली के अड़ों में धावा बोल दिया मौके से नक्सरी भागने किया कांकेर से विजय गुमार के रिपो रैप्टूर मौका भी था और दस्दूर भी इधर महर धाई दिनों में ही 36 गड़ विधान सभा का मांसुन सत्र समेट लिया गया तो ठीक इसके दूसरे दिन बीजेपी विधायकों का सेर सपाटा का कारेक्राम तै कर दिया गया रैपूर आज सुबा करीब 7 बच के 45 मिनट पर देफूरी के कमल विहार मोड के पास थाना प्रभारी टिक्रापारा पारा पीजेपी विधायकों के रिपो दस थाना यातायात का बल थाने के बल के द्वारा नियमी चेकिंग के दौरान जीवन महंद की बस क्रमांग सीजी जीरो पोर 621 जो सुखमा से रायपूर आ रही थी उसे चेक करने पर बस में खिलोनों वा कपड़ों के विभिन गट्पों में रखे दो क्विंटल 11 किलो मादक पदार्त गांजा पाया गया जिसमें जिसे मौके पर जब तक कर प्रकरण के आरोपी बावरिया लोग हैं उन्हें गिरपतार कर थाना टिक्रापारा में धारा 20 BNDPS Act के तरहत कारवाही की गई है रायपूर से राज़ा दिवान की रिपोर्ट अंबागर चौकी विकास खंड साले इस तरी खेल इस परधा अंबागर चौकी में मजाग बन कर रह गई हैं कभी मैदान में चुने से लकीर नहीं डाली गई तो कभी पतियोगिता के समय खेल प्रभारी का उस जगह में न रहना तो कभी मैदान का पूरी तरह से तयार न रहना खेल इस परधा शुरू होने से पहले खेल कलेंडर विकास खंड सिक्षा अधिकारी द्वारा जारी किया गया था उस खेल कलेंडर में जहां जहां खेल होना था और किस किस दिनांग को होना है उसकी जानकारी उस कलेंडर में बताई गई थी लेकिन समय समय पर खेल कलेंडर में बदलाव के कारण कई इसकुली प्रचारियों को इसकी सुचना समय पर नहीं पहुंची कई प्रचारियों को तो इसकी सुचना ही नहीं दी गई उपर में मैंने सिख्छा मंतरी केडार पस्षब जी से भी इस संबन्द में चर्षट किया हूँ मैंने और माननी है चितलेखा वर्मा जी जिला पंचाट अध्याच उन्हें भी 32-35 वियाम सिख्चेतों का हस्ताक्षर यूद के लेटर जिला पंचाट में जमा किया गया और अभी कोई निर्देश को है अमबागर चौकी से हर्दिक छाबडा के रिपर बीती राद गुरुवार को करीब साड़े नौ बजे कोतवाली पुलिस ने OCM चौक बैरन बजार रोड में गंगा इंगली जाड के पास गांजा बेच रहे एक युवा को गिरफतार किया है वकील उर्फ गोलु पिता अपीस खान उम्र 32 साल निवासी गांडी नगर काली बाड़ी है कोतवाली पुलिस को मुबीर ने गांजा बेचे जानी की चुटना दी थी जिसके बाद थाना कोतवाली के 17 संकर लाल वर्मा अरक्षक घंस्याम देवांगन अरक्षक चंद्रभान पुर्रे के द्वारा बताये इस्थान पर छापे मारी की गई जहां से गांजा बेचते रुबे वकील और फर गोलू को गिरफतार किया गया और उसके पास से सफेड रंके कपड़े नूमा जिली के अंदर रखे दो पैकेट मादक पडार्थ गांजा वजनी 9 किलो 500 ग्राम एबं नगदी 5500 रुपे को जत किया गया है पुलिस ने गिरफतार आरोपी के खिलाप धारा 20B NDPS Act के तहट कारवाही की है वैपूर से पंका सर्मा की रिपोर्ट कोंडा गांग गुजरात में राहूल गांजी के काफिले पर पत्राव बाजी के विरोध में कांगरेसियों ने जलाया पुतला रधान मंत्री के खिलाप जमकर की नारे बाजी कोंडा गांग वसिष्टेंचोक पर जलाया पुतला कोंडा गांग से गोलु गिडान की रिपो अपनी आपासेति दर्ज कराई, जग्दल पूर, कंग्रेशियों ने किया नरेंद्र मोदी का पुतल द्हैन, राहुल गांधी पर हमले का विरोल मुदी का पुतल द्हैन किया। पर्टी चत्तापाटी मुर्टापाट पर्टापाट जग्दलपूर से बास्किठा को रिकर बलोदा बजार कलेक्टर और चात्र शात्राओं दोवारा 250 फलदार एवं चायदार पोधों का रूपन किया गया बलोदा बजार मुख्याले के पंडित लच्मिन अरायन तीवारी सासकी उचेतर मादिमिक कन्या साला तथा मनुहरदास वैश्णाव सासकी उचेतर मादिमिक पिध्याले के प्रांगण में कलेक्टर से राजे सिं राणा ने छात्र शात्राओं के सार 250 फलदार एवं चायदा पौधों का रूपन किया बलोदा बजार से अखेल मानिक फूरी के लिए हैं आपका व्श्वास हमें आपका भरुशा कबर से लेका रसंतर नहीं हम दिकाते ने गुरी हमें CNI News